नमो नारायण। धन राशि वालों के लिए चर्चा करते हैं। धन राशि वालों, गोचर की स्थिति अति अनुकूल और लाभदायक। आज शुभ समाचारों की प्राप्ति होगी। हैं आप नौकरी में तो प्रमोशन मिल सकता है और कारोबार में है तो धन की स्थिति उत्तम रहेगी। सरकारी कार्य में लगे व्यक्तियों के लिए विशेष सफलता और लाभ का अवसर प्राप्त होगा और घर परिवार का सुख मिलेगा। गोचर संकेत दे रहा है कि नौकरी में, व्यापार में और सरकार से तीनों ओर से आज लाभ ही लाभ है। बस एक छोटा सा काम नहीं करें और वो ये है कि गैर कानूनी कार्यों से आज आप दूर रहें और एक छोटा सा काम कर लें। और छोटा सा काम बहुत सरल है और इस काम को आप कर लेंगे तो बहुत सुंदर दिन बीतेगा। आपको छोटा सा घर में घी का दीपक जला लीजिए, अर्गला स्त्रोत का पाठ करिए, मां भगवती की आराधना करिए। दुर्गति नाशनी दुर्गे दुए जय जय, काल विनाशनी काली जय जय, उमा रमा ब्रह्माणी जय जय, राधा रुक्मण सीता जय जय, दुर्गति नाशनी दुर्गे जय जय। बस इसी एक लाइन का एक सौ आठ बार जाप करें। दुर्गति नाशनी दुर्गे जय जय, दुर्गति नाशनी दुर्गे जय जाप करिए, कष्ट पटेंगे और परेशानी का निवारण होगा। नमन। और बात करते हैं मकर राशि। मकर राशि वालों, साहस और पराक्रम में वृद्धि होगी, परीक्षा और प्रतियोगिता में सफलता होगी और मान सम्मान बढ़ेगा। क्यों? क्योंकि ग्रह गोचर शुभ और अनुकूल है और सितारे लाभ का संकेत दे रहे हैं। शुभ कार्य की योजना सफल होगी, परिवार का पूर्ण सहयोग प्राप्त होगा और आज शुभ समाचारों की प्राप्ति होगी और दिन बहुत शुभ बीतेगा। मकर राशि वालों क्या नहीं करे आज के दिन? आज के दिन अपने घर में कोई तांबे का बर्तन खरीद कर नहीं लाए। यदि आप तांबे का बर्तन नहीं खरीदते आज के दिन तो आपके घर में शांति से। और क्या करें, छोटा सा उपाय जरूर करें। सरदार अनुसार बाजरा पक्षियों को डाल दे, लाभ ही लाभ मिलेगा। नमूना। और बात करते हैं कुंभ राशि। कुंभ राशि वालों, सितारे संकेत दे रहे हैं कि मन थोड़ा सा विचलित रहेगा, लाभ प्राप्ति के लिए कठिन परिश्रम करना पड़ेगा। आज कार्यभार ज्यादा होने से मन परेशान रहेगा, दौड़ धूप और परिश्रम लगा रहेगा। शिक्षा में रुचि रहेगी, लेकिन खान पान के प्रति नियमित रहना आवश्यक है, अन्यथा स्वास्थ्य प्रतिकूल हो सकता है। आय मध्यम है, सोच समझकर खर्चा करें। और एक बहुत जरूरी बात है कुंभ राशि वालों, और वो ये कि आज आज किसी भी हालत में लोहे की जो वस्तु है जरूर खरीद लें। आज आपके लिए लोहा खरीदना बहुत अच्छा है। और क्या नहीं करें तो आज जमीन जायदाद के सौदों को दोपहर के बाद करें, दोपहर से पहले नहीं करें। नमन। और बात करते हैं मीन राशि। मीन राशि वालों, सितारों की चाल प्रतिकूलता का संकेत दे रही है। आज मानसिक तनाव रहेगा, अनावश्यक विघ्न और परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। घरेलू परेशानी चिंतित परेशान करेगी, घरेलू परेशानी से मन बहुत चिंतित रहेगा। लाभ मार्ग में रुकावट है, धन की कमी है और आज वाहन आदि से चोट लग सकती है, इसलिए प्रयोग करते समय सावधानी बरतना बहुत जरूरी है। तो सबसे पहले क्या नहीं करें तो आज नशा करके वाहन नहीं चलाए। और क्या करें तो छोटा सा उपाय है, ये जरूर करें।
चने की दाल, पीले फूल, पीली मिठाई, पीले वस्त्र मां भगवती के श्री चरणों में अर्पित करें, दिन अच्छा बीतेगा। नमो नारायण। बात करते हैं शुक्रवार के उपाय की। यदि घर में हमेशा नकारात्मक ऊर्जा रहती हो, घर के लोग सुकून और शांति से नहीं रहते, तो घर में पोछा लगाते समय पानी में सांबर नमक या सेंधा नमक डाल दे और उसके बाद पोछा लगाए। एक तो घर में बीमारी नहीं रहेगी, दूसरा ऊर्जा सकारात्मक बदल जाएगी। जो नकारात्मक ऊर्जा है वो सकारात्मक ऊर्जा में बदल जाएगी। कभी भी बीम के नीचे नहीं बैठे, इससे शारीरिक पीड़ा और सिर दर्द रहता है। ऑफिस में जहां आप बैठते हैं आपकी चेयर के ऊपर बीम रहेंगे तो आप निर्णय नहीं ले पाएंगे, इस बात का ध्यान दें। जल का निकास सदा मकान के उत्तर या पूर्व दिशा में रखना बहुत जरूरी है। यदि जल का निकास सदा मकान के उत्तर या पूर्व दिशा में है तो लाभ होगा, और वहां नहीं है तो कारोबार में घाटा होगा। यदि मकान के अंदर आपके मकान के अंदर कई घड़ियां हैं और वो घड़ियां चल नहीं रही है, कोई आगे चल रही, कोई पीछे चल रही, कोई बंद पड़ रही है, तो इसका मतलब यह है कि जो उस घर का मालिक है उसका भाग्य कमजोर होगा, वो निर्णय नहीं ले पाएगा, आर्थिक हानि होगी, विचारों में हमेशा तनाव रहेगा। तो बंद घड़ियों को या तो बाहर भेज दीजिए या उनको ठीक करवा दीजिए, बहुत अच्छा रहेगा। नमो नारायण। और बात करते हैं शुक्रवार के नुस्खे की। यदि आपको सिर में आधा दर्द रहता हो तो छुटकारा पाने के लिए अजवाइन की नसवार बहुत उपयोगी है। अजवाइन के बारीक चूर्ण कर दीजिए, पीस लीजिए और इसकी नसवार बना दीजिए और इसको ना, नाक में जोरदार खींचिए, छींक आएगी और सिर हल्का हो जाएगा और दर्द में बड़ी राहत मिलेगी। बहुत अद्भुत नुस्खा है जो कभी खाली नहीं गया। यदि आधा सीसी दर्द है, सर में आधा दर्द है, चाहे वो राइट साइड हो चाहे लेफ्ट साइड, छुटकारा पाने लहसुन की कलियां पीस कर कनपट्टी पर लेप कर दे। कनपट्टी है, इधर है तो इधर लेप कर दे, या दोनों तरफ भी लेप कर दे। दो मिनट के बाद पहुंच दे। ध्यान रखे, ज्यादा देर कनपट्टी पर लहसुन रखने से फफोले पड़ जाते हैं, इस बात का ध्यान रखिएगा। जितना दर्द रस कनपट्टी में लगा रह जाएगा वो सब दर्द को सोख लेगा, इसलिए ज्यादा देर कलियों को रखे नहीं, इस कलियों को हटा दे। ये राम रामबाण है सिर दर्द के लिए। नमो नारायण। छोटी सी बात कहना चाहता हूं, सफलता किसी की बाप की बपोती नहीं है भाई। जो व्यक्ति प्रयत्न और प्रार्थना को साथ लेके चलता है सफलता उसका दामन चूमती है। प्रयत्न करता लेकिन प्रार्थना नहीं, और प्रार्थना करता लेकिन प्रयत्न नहीं, ऐसे व्यक्ति को कभी सफलता नहीं मिलती। यदि आप सफलता चाहते हो तो प्रयत्न और प्रार्थना दोनों ही समानांतर चलना होगा, तब जीवन सफल होगा। जो प्रयत्न और प्रेरणा के अनुकूल परिश्रम करता है सफलता हमेशा उनका चरण पखारती है।
हाथ की इन लकीरों के पीछे मत पड़ो भाई। भाग्य तो उनका भी होता है जिनके हाथ नहीं होती, और आज का जो पुरुषार्थ है वो आने वाले कल की तकदीर है। किसी संत, किसी महात्मा को अपना हाथ मत दिखाओ, बल्कि उनका हाथ अपने सर पे रखवा लेना, बल्ले बल्ले हो जाएगी। हाथ दिखाने की बजाय संत महात्मा का हाथ अपने सर के ऊपर आशीर्वाद के रूप में रखवाना, जीवन खुशियों से भर जाएगा। इस संसार में भांति भांति के लोग हैं, सब प्राणी रहते हैं, और जीव जीव से भोजनम। पशु घास बास घास फूस के भूखे हैं तो मनुष्य अनाज का भूखा है। भगवान भावना का भूखा है। इस दुनिया में न जाने कितनी भाषाएं हैं, परंतु परमात्मा परमेश्वर खाली हृदय की भाषा समझता है। हृदय की भाषा ही उनकी अपनी मातृभाषा है परमात्मा ने। लोग कहते हैं कि भगवान राम ने शबरी के झूठे बेर खाए, लेकिन मैं ये कहता हूं भगवान राम ने शबरी के झूठे बेर नहीं खाए, शबरी के अनूठे बेर खाए, क्योंकि उन्हें स्वयं राम जी के शबरी से लूटे, वो वो, वो स्वयं छीने थे शबरी के, जो झूठे लेके घूम, लेकिन छीन के कहा ये दे दे मैं खाऊंगा। और वो भाव था, और भाव का मैं भूखा हूं, और भाव ही एक सार है, और भाव से जो मुझको भजता भव से बेड़ा पार है। भाव से जो कुछ भी दिया जाता है वो बहुत अमृत के समान हो जाता है। इन छोटे छोटे भावों को याद रखो, जीवन खुशियों से भर जाएगा। आज इतना ही, कल के लिए, कल शनिवार का दिन है और कल बहुत कुछ बताऊंगा। कल क्या बताऊंगा ये आज नहीं बताऊंगा, कल का इंतजार करो। आज नहीं बताऊंगा, कल क्या बताऊंगा, कि हर बार रोज बता देते तो आप सोच लेते, कल आज ये नहीं बताऊंगा कल क्या बताऊंगा। तो कल के लिए ग्यारह बजे GURUMANTRA में अद्भुत लेके आ रहा हूं शनिवार। नमो नारायण।